दॉक्टर सिरफ आपको दवाई देते हैं जो चीज मैं आपको बताने वाला हूँ वो शायद आपने आज सक सुनी भी नहीं होगी या फिर आपने उसकी तरफ ध्यान भी नहीं दिया होगा दोस्तों जो डिजीजिस आपके घरों में हैं जैसे कि डाइबेटीज, थाइरोइड, पीसी ओडी ये डिजीजिस क्या हैं? इसके बारे में हमें बिल्कूल गलत बताया जाता है जब आपको डाइबेटीज होने पर डॉक्टर से सुजेशन मिलता है क्या सुजेशन मिलता है? कि आपको मीठा खाना कम करना होगा डॉक्टर आपको ये नहीं कहता कि आपको आपका लाइफ स्टाइल बिल्कूल चेंज करना है वो सिरफ आपको कहेगा कि डाइबेटीज की बिमारी ला इलाज है यानि कि ऐसी बिमारी है, जिसका कोई इलाज नहीं है आपको हर रोज दवाई खानी है हर महीने हमारे पास आना है ये भी वो आपको जरूर कहेगा ताकि डॉक्टर की दुकान चलती रहे लेकिन दोस्तो जो भी बिमारियां हॉर्मोनल इंबैलेंस के कारण होती है वो completely reverse हो सकती है यानि कि वो जड से खतम हो सकती है अब ये हॉर्मोनल इंबैलेंस वाली बिमारियां क्या होती है जैसे कि diabetes है, thyroid है, PCOD है ये जो भी बिमारियां है ये सिरफ हॉर्मोनल इंबैलेंस के कारण आती है हॉर्मोन्स जिनकी हम बात कर रहे हैं इनको हमारा शुरीर ही produce करता है एक certain amount में अगर हमारा शुरीर उन हॉर्मोन्स को कम या ज़्यादा produce करने लगे तो हम इसे hormonal imbalance कहते हैं ये सेम diabetes के case में होता है diabetes के case में हमारे शुरीर में insulin hormone की production कम हो जाती है तो इसे कहते हैं hormonal imbalance और इससे diabetes हो जाती है thyroid के case में हमारे शुरीर में thyroid के hormones कम या ज़्यादा बनते हैं अगर वो कम बनेंगे तो hypothyroid अगर वो ज़्यादा बनेंगे तो hyperthyroid ये भी hormonal imbalance है अब ये जितनी भी hormonal imbalances की बिमारियां हैं इनको आप असानी से सही कर सकते हैं सूरिया की रोशनी के जरिये सूरिया यानि की sun जो हमें free में energy देता है ये sun हमारे शुरीर को जो energy देता है उससे आपकी सारी ये बिमारियां जैसे की diabetes, thyroid ये सब खतम हो सकती हैं कैसे खतम हो सकती हैं? चलिए थोड़ा इसके बारे में जानते हैं दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपके दोस्तों रिष्टिदार भी स्वस्त रहें तो आप इस वीडियो को जल्दी से जल्दी उनके साथ share करें इस वीडियो को share करने के लिए वीडियो के नीचे इस share बटन के उपर क्लिक करें और लिस्ट में WhatsApp और Facebook सेलेक्ट करें और जल्दी से इस वीडियो को share करें लेकिन डॉक्टर आपको इसके बारे में बिल्कुल नहीं बताएगा डॉक्टर सिरफ आपको दवाई देगा लेकिन दोस्तों अगर आप सूरे की रोशनी में दिन में कम से कम 30 मिनिट रहना शुरू कर दें तो आपकी ये बिमारिया तीन महीने में जट से खतम हो सकती है सूरे की धूप में कब निकलें? दोपहर के समय बिल्कुल नहीं निकलना यनि कि जब सन्राइज का समय है उस समय आधा घंटा आप सूरे की धूप में रह सकते हैं या फिर शाम को जब सूरे अस्थ होता है संसेट के टाइम पर आपको आधा घंटा सूरे की धूप में रहना है उस समय आपको कम से कम कपड़े पहनने है ताकि सूरे की धूप डिरेक्टली आपकी स्किन को टच करे ऐसा करने से आपके श्रीर में जो भी विशेले ततव जो भी टॉक्सिंस हैं वो बाहर निकलते हैं आपका श्रीर उस सूरे की रोशनी को विटामिन D में कनवर्ट करता है जो विटामिन D आपके श्रीर के अंदर के हॉर्मोन के इम्बैलन्स को सही करता है ये जो हमारे श्रीर को diabetes होती है हमें लगता है कि शायद ये जादा मीठा खाने की वज़े से है लेकिन दोस्तों ये सिर्फ hormonal imbalance है जो कि insulin के hormones को produce करता है उसकी कारेक शमता थोड़ी कम हो जाती है आपको सिर्फ सूर्य की धूप में हरो जादा घंटा रहना है ऐसा करने से आप अपने श्रीर की सारी बिमारियां खतम कर सकते हैं तो दोस्तों ये तो हुआ किस तरह से आप सूर्य की धूप के जरिये अपने श्रीर की बिमारियों को खतम कर सकते हैं अब जानते हैं कुछ जड़ी बूटियों के बारे में, कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में जो हमारे घर में हैं, हमारे घर की किचन में हैं, लेकिन आप उनका इस्तिमाल नहीं करते, इसलिए आप उनके सही फाइदे नहीं ले पाते, यह यह कह लीजिए आप उन चीज़ों को भी आप गुड़ दे सकते हैं क्योंकि गुड़ में बहुत सारे पॉस्टिक ततब हैं आयरवेद में गुड़ को एक संपूरन आहार के रूप में दिखा जाता है आयरवेद की किताब अस्ट्रांग हरिद्यम जिसे हजारों साल पहले महारिशी वागबड जी न लिखा था उ गुड़ को खाने का सही डंग नहीं मालूम कुछ लोग गुड़ को चाय में या दूद में डालकर पीते हैं लेकिन आपको हम बता दें कि गुड़ को कभी में दूद में नहीं डालना चाहिए अगर आप गुड़ को दूद में डालकर दूद को उबालते हैं तो आप गु सुबह उठते ही खाली पेट गुड़ खाएं और उपर से गरम पानी का एक गिलास पीएं ये दो तरीके हैं जिससे आप गुड़ ले सकते हैं अगर आप सुबह उठकर खाली पेट गुड़ का सेवन करेंगे उपर से गरम पानी पीएंगे तो इससे जो आपको फायदे आप जानकर हैरान हो जाएंगे, चलिए थोड़ा फाइदों के बारे में जान लेती हैं, दोस्तों अगर आपको कफ की प्रॉबलम है, कफ यानि की बलगम, आपके श्रीर में अगर कफ बढ़ा हुआ है, आपको सर्दी, खांसी, जुकाम है, अस्थमा की प्रॉबलम है, लंग कभी बलगम बढ़ती है, कफ बढ़ता है, उस समय हमारे श्रीर में फॉस्फोरस की कमी हो जाती है, फॉस्फोरस एक कैमिकल है, इस कैमिकल की कमी से ही हमें कफ होता है, इसलिए अगर आप सुबह उठकर खाली पेट गुड़ खाते हैं, उपर से गरम पानी पीते हैं, तो इ अगर आप खाली पेट गुड़ खाकर गरम पानी पीते हैं, तो इससे हमारी पाचन शक्ती बहुत बढ़ती है, जिससे हमारे पेट से सारे टॉक्सिंस बाहर निकलते हैं, आपकी बड़ी आंथ की सफाई होती है, और आपका शुरीर आटोमेटिकली स्वस रहना शुरू हो अगर आपके बाल जड़ते हैं, सफेध हैं, तो आपको कुछ ऐसा खाना होगा जो बालों को न्यूट्रीशन दे, इसके लिए गुड़ सबसे अच्छा है, अगर आप सुबह उठकर गुड़ और गरम पानी का सेवन करेंगे, तो आपके जड़ते हुए बाल एक महीने में बन्द हो जाएंगे, और आपके बाल लंबे होने भी शुरू हो जाएंगे, अगर आपके बाल सफेध हो रहे हैं, तो वो काले होने लगेंगे, अगर आपके शरीर में खून की कमी है, तो आपके लिए गुड़ और गरम पानी सबसे अच्छा है, क्योंकि गुड़ में उतना ही important है जितना किसी गाड़ी के लिए petrol, अगर किसी गाड़ी में petrol खतम हो जाए तो वो गाड़ी चलना बंद हो जाती है, ठीक उसी तरह से अगर हमारे श्रीर में खून की कमी आ जाए या खून कम हो जाए तो इससे हमारे श्रीर की गाड़ी भी रुख सकती है, यानि हमा पानी का सेवन करेंगे तो आपके श्रीर में से खोन की कमी दूर होगी जिससे आपका श्रीर स्वस्त रहने लगेगा आपको ठकान, सिर्दर, लो बीपी, बालों का जड़ना, पेट से समंधित प्रॉब्लम्स इन सभी चीजों से अराम मिलेगा हाई ब्लड प्रैशर के केस में भी गुड़ खाना सबसे अच्छा है, जो लोग सुबह उठकर गुड़ और गरम पानी का सेवन करते हैं, वो पुराना से पुराना हाई ब्लड प्रैशर सही कर सकते हैं, हाई ब्लड प्रैशर दोस्तों बहुत बड़ी बिमारी है, लेकिन हम इसे चोटी बिमारी समझते हैं क्योंकि डॉक्टर हमें इस बिमारी के लिए चोटी सी दवाई देता है और उस चोटी सी गोली को खाकर हमें लगता है कि यह high BP तो normal है दोस्तो high BP को hypertension या silent killer भी कहा जाता है silent killer मतलब यह आपको मार सकता है अगर आपका high BP है तो आपको heart attack आ सकता है high BP के कारण आपके brain की nerves खतम हो सकती है brain की nerves burst हो सकती है जिससे आपको brain stroke आ सकता है लकवा paralysis हो सकता है तो आप high BP को नजर अंदाज ना करें high blood pressure कितना भी पुराना हो सुबह खाली पेट थोड़ा सा गुड़ खाकर 2-3 गिलास गुनगुने पानी के पीजगे ऐसा करने से 1- दो महीने में पुराना से पुराना high blood pressure normal पे आ जाता है यह बहुत ही बढ़िया नुसका है high blood pressure के case में तो दोस्तो आज की वीडियो में हमने जाना कि कैसे हम सूर्य की रोशनी के जरिये अपने hormonal imbalance को सही कर सकते हैं diabetes को thyroid को कैसे सही कर सकते हैं और दूसरा हमने जाना good और गर हमें doctors बताते हैं या जो हमें TV में advertisements मिलती हैं हमें उन पर ही विश्वास करना पड़ता है अच्छी information देने वाले लोग बहुत कम हैं क्योंकि अगर आपके पास अच्छी information आ गई फिर तो आप बिल्कुल स्वस्त रहना शुरू हो जाएंगे और अगर आप स्वस्त रहेंग लेकिन दोस्तों ये बिमारियां खतम करना कितना असान है आज आप समझी चुके हैं आज की वीडियो में इतना ही